तो आज हम लोग प्रश्नावली दो दशमलव एक को बनाने वाले हैं। तो पहला प्रश्न है, निम्न के चार चार तुल्य भिन्न लिखिए। तो तुल्य भिन्न मल्टीपल में लिखना है, यानी कि इसका गुणक। तो दो बटे तीन को पहले हम लोग दो से गुना करेंगे तो पहला हो जाएगा चार बटे तीन, फिर आप तीन से गुना करेंगे तो छः बटे नौ, अब चार से गुना करेंगे तो आठ बटे बारह, और अगर पाँच से गुना करेंगे तो दस बटे पंद्रह। उसी प्रकार अब छः बटे सात को पहले हम लोग दो से गुना करेंगे तो बारह बटे चौदह। अब हम लोग इसे तीन से गुना करेंगे तो अठारह बटे इक्कीस। अब चार से गुना करेंगे छः चौका चौबीस और सात चौका अट्ठाईस। अब पाँच से गुना करेंगे छः पंचे तीस, सात पचे पैंतीस। अब उसी प्रकार तीन बटे सत्रह में पहले दो से ऊपर नीचे गुना करेंगे तो तीन दूना छः और सत्रह दूना चौंतीस। और अब तीन से गुना करेंगे तो तीन तिया नौ, सत्रह तिया इक्यावन। अब चार से गुना करेंगे तीन चौके बारह, सत्रह चौका अड़सठ, और पाँच से गुना करेंगे तीन पचे पंद्रह और सत्रह पचे पचासी हो जाता है। अब अगले सवाल की तरफ चलते हैं। नीचे दिए गए भिन्न संख्या के जोड़ों की तुलना कीजिए और बताइए कि दोनों में से कौन सी भिन्न संख्या छोटी है। अब हमको इसमें से बताना है कौन बड़ा कौन छोटा है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एल सी एम लेना पड़ेगा। तीन बटे पाँच और चार बटे तीन, तो नीचे वाला का एल सी एम लेंगे पाँच और तीन का, तो पाँच तीन का एल सी एम पंद्रह होता है, तो पाँच गुने तीन होता है मेरा पंद्रह, और यहाँ पर होता है तीन गुने पाँच मेरा हो रहा है पंद्रह।
तो नीचे जिससे गुना हो रहा है ऊपर वाला को भी उसी से गुना करेंगे। तो नीचे तीन से गुना किए तो ऊपर भी तीन से गुना करेंगे तो तीन तीन नौ हो जाएगा, और नीचे पाँच से गुना किए तो ऊपर वाला में भी पाँच से गुना करेंगे तो चार पंचे बीस हो जाएगा। अब आता है नौ बटे पंद्रह और दूसरा आता है बीस बटे पंद्रह। तो जब नीचे वाला बराबर होता है तो ऊपर वाला अगर बड़ा होगा तो वो होगा बड़ा। तो बोला है दोनों में से कौन सी संख्या छोटी है, तो नौ बटे पंद्रह, नौ बटे पंद्रह छोटी यानी कि तीन बटे पाँच छोटा हो गया चार बटे तीन से। तो ये हो गया हमारा आंसर। अब अगले सवाल की तरफ चलते हैं। छः बटे सात और सात बटे छः में कौन सा बड़ा कौन सा छोटा होगा। तो हम लोग पहले छः बटे सात लिख लेंगे, फिर अगला में सात बटे छः लिख लेंगे। सात और छः का एल सी एम हो जाएगा बयालीस, तो सात गुने छः करेंगे तब होगा बयालीस। तो छः गुने छः करेंगे क्योंकि नीचे छः से गुना किए हैं तो ऊपर भी छः से गुना करेंगे ऊपर वाले नंबर को, तो छः छः छत्तीस हो जाएगा। उसी प्रकार छः गुने सात अगर बयालीस आ रहा है नीचे तो ऊपर सात गुने सात, नीचे जो नंबर से गुना करेंगे ऊपर भी उसी नंबर से गुना करेंगे तो सात सत्ते उनचास हो जाएगा। तो छत्तीस बटे बयालीस और दूसरा हो गया उनचास बटे बयालीस। तो नीचे वाला में जब बराबर रहता है तो ऊपर वाला जो बड़ा होगा वही होगा बड़ा। तो अब इसमें बोला छोटी कौन है, तो छोटी संख्या कौन हो जाएगी, तो छोटी संख्या हो जाएगी छः बटे सात। छः बटे सात छोटी हो गई सात बटे छः से। ये हमारा हो गया आंसर। पिछला सवाल में भी यहाँ पर साइन ये वाला ही होगा कि तीन बटे पाँच छोटा है। अब चलते हैं अगला सवाल में। इक्कीस बटे पाँच और दूसरा है अठारह बटे चार। तो पाँच और चार का एल सी एम तो बीस हो जाएगा। तो पाँच कितना बार में बीस आता है, चार बार में नीचे वाला बीस आ रहा है, तो चार से गुना किए तो इक्कीस को भी चार से गुना करना पड़ेगा, तो इक्कीस चौका चौरासी। उसी प्रकार चार को कितना बार गुना करेंगे, पाँच बार, तब आएगा बीस। बीस क्यों ला रहे हैं, बीस एल सी एम निकाले हैं नीचे वाला डिनोमिनेटर का, दोनों का नीचे वाला का हर का।
तो अगर पाँच से गुना किए तो अठारह को भी पाँच से गुना करना पड़ेगा, तो अठारह पंचे नब्बे। अब चौरासी और नब्बे में कौन बड़ा है, तो नब्बे बाई बीस बड़ा है, तो चौरासी बटे बीस छोटा होगा नब्बे बाई बीस से। तो इसमें पूछा सबसे छोटी कौन होगा ये दोनों में से, तो इक्कीस बटे पाँच छोटी होगा, इक्कीस बटे पाँच छोटी होगा अठारह बटे चार से। अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। सात बटे पंद्रह और दूसरा है नौ बटे बीस। तो पंद्रह और बीस का एल सी एम क्या हो जाएगा, लस हो जाएगा। पंद्रह का होता है पाँच गुना तीन और बीस का होता है पाँच गुना चार। तो इसमें से एक आएगा और इसका गुना हो जाएगा, तो लस बराबर हो गया पाँच गुने तीन गुने चार, यानी कि पाँच तिया पंद्रह चौका साठ। तो पंद्रह में कितना गुना करेंगे, पंद्रह में चार गुना करेंगे तब आएगा साठ। तो सात में भी चार गुना करना पड़ेगा तो हो जाएगा अट्ठाईस। उसी प्रकार बीस में कितना गुना करेंगे, तीन गुना करेंगे तो आएगा साठ। तो नौ में भी हमको तीन गुना करना पड़ेगा तो हो जाएगा सत्ताईस। तो कौन बड़ा हो गया, तो अट्ठाईस बटे साठ बड़ा होगा सत्ताईस बटे साठ से। तो अट्ठाईस बटे सात क्या था, सात बटे पंद्रह था, तो ये बड़ा हो गया। तो हमको छोटा वाला पूछा है तो छोटा हो जाएगा यहाँ पे नौ बटे बीस। अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। तो अगला सवाल है हल कीजिए। तो दो बटे पाँच में जीरो जोड़ेंगे तो क्या होगा, शून्य जोड़ने पे दो बटे पाँच ही होगा। अब बोलता है चार प्लस सात बटे आठ को जोड़ेंगे तो क्या होगा, तो जब चार के नीचे कुछ नहीं है तो हम एक मान लेंगे और आठ और एक का लसा ले लेंगे तो आठ होगा। एक आठे आठ होता है तो चार आठे बत्तीस हो जाएगा और आठ एक आठ होता है तो सात गुने एक हो जाएगा सात, तो उनचालीस बटे आठ ये हो जाएगा हमारा उत्तर। अब तीन बटे दो जोड़ दो बटे सात है तो सात दो का लसा हो जाएगा चौदह, तो दो सत्ते चौदह तो तीन सत्ते इक्कीस, सात दूना चौदह तो दो दूना चार हो जाएगा, तो इक्कीस चार पच्चीस बटे चौदह यहाँ पे ये हो गया उत्तर। अब आते हैं अगले सवाल की तरफ। पाँच बटे नौ जोड़ चार बटे सात है, नौ सात का लसा हो जाएगा तिरसठ, तो नौ सत्ते तिरसठ होता है तो पाँच सत्ते पैंतीस और सात नौ तिरसठ होता है तो चार नौ छत्तीस, पैंतीस छत्तीस हो गया इकहत्तर।
बटे तिरसठ। अब आते हैं अगले सवाल की तरफ। चार बटे पाँच जोड़ नौ बटे पंद्रह है, तो पाँच और पंद्रह का तो लसागु पंद्रह ही होता है, तो पंद्रह लिख लेंगे। तो पाँच तिया पंद्रह, तो चार तिया बारह, और पंद्रह एका पंद्रह तो नौ एका नौ, तो बारह नौ इक्कीस हो गया बटे पंद्रह। इसको हम लोग कटा भी सकते हैं, तो तीन से कट जाएगा, तीन सत्ते तीन पच्चे, तो सात बटा पाँच। अब अगला सवाल है दो बटे पंद्रह घटाओ एक बटे बीस, तो पंद्रह और बीस का हो जाएगा लसा, तो ये होता है पाँच गुने तीन गुने चार यानी कि साठ हो जाएगा। तो पंद्रह चौका साठ, तो दो चौका आठ, और बीस तिया साठ, तो एक तिया तीन, तो आठ में तीन घटाएंगे तो पाँच बटे साठ। तो इसको कटा भी सकते हैं, पाँच एका पाँच, पाँच को बारह पंचे साठ होता है, तो एक बटे बारह उत्तर हो जाएगा। अब आते हैं अगले सवाल की तरफ। नौ बटे ग्यारह घटा चार बटे पंद्रह। अब ग्यारह पंद्रह का एल सी एम क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एक सौ पैंसठ। तो ग्यारह पंद्रह बार में होगा, तो पंद्रह नमा एक सौ पैंतीस घटा, अब पंद्रह से ग्यारह बार में करेंगे तो एक सौ पैंसठ होगा, तो ग्यारह गुने चार तो चवालीस, तो पाँच में चार घटाए एक, तेरह में चार घटाए नौ, इक्यानवे एक सौ पैंसठ। अब ये हो गया इसका उत्तर। अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। पंद्रह बटे दो घटा इक्कीस बटे पाँच, तो पाँच और दो का लसा हो जाएगा दस, तो दो पंचे दस, तो पंद्रह पचे पचहत्तर। अब पाँच दूना दस तो इक्कीस दूनी बयालीस, तो पाँच में दो घटाए तीन, सात में चार घटाए तीन, तैंतीस बटा दस, ये हो गया उत्तर। अब अगला सवाल है नौ बटे दो, यह पूर्णांक में लिखा हुआ था, मैं टाइप करते समय बट्टे में लिख दिया। छः बटे पाँच जोड़ दो बटे पाँच।
तो नौ बटे दो, छः बटे पाँच और दो बटे पाँच है, तो दो पाँच और पाँच का लसा ले लेंगे तो दस आ जाएगा। तो लसा हो गया दस, तो दो पंचे दस, तो नौ पचे पैंतालीस माइनस पाँच दूना दस, तो छः दूना बारह जोड़ पाँच दूना दस, तो दो दूना चार। अब पाँच चार नौ, नौ में दो घटाए तो सात और चार में एक घटाए तो तीन बटे दस, और ये हो गया आंसर। अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ग्यारह बटा पाँच जोड़ पाँच बटा चार घटा एक बटा दो। अब यहाँ पे होगा पाँच चार दो का लस लेंगे तो पाँच चौका बीस हो जाएगा लस, तो पाँच चौका बीस तो ग्यारह चौका चवालीस जोड़ चार पंचे बीस तो पाँच पचे पच्चीस घटा दो दहाई बीस तो एक दहाई दस। अब पच्चीस में दस घटा देंगे तो पंद्रह और चवालीस में पंद्रह तो चार पाँच नौ और चार एक पाँच, उनसठ बटे बीस, ये हो जाएगा उत्तर। अब अगले सवाल की तरफ चलते हैं। यहाँ पे सवाल पूछता है, एक जादुई वर्ग में प्रत्येक पंक्ति, प्रत्येक स्तंभ एवं प्रत्येक विकर्ण की संख्याओं का योग समान होता है, क्या यह एक जादुई वर्ग है? तो जादुई वर्ग का पहले परिभाषा दे दिया कि जादुई वर्ग में प्रत्येक पंक्ति का, प्रत्येक स्तंभ का और प्रत्येक विकर्ण का जो संख्या का योग होगा सब बराबर होगा। तो अब नीचे एक बॉक्स दे दिया, बोलता है कि अब बताइए, मैंने तो परिभाषा बता दिया जादुई वर्ग का, तो ये जो नीचे दिया गया है क्या वह एक जादुई वर्ग है? तो हम लोग इसको सभी को जोड़ेंगे और आंसर निकालेंगे। तो हम लोग यहाँ जोड़ेंगे तो हम लोग लिख सकते हैं चार बटे तेरह। अब पंक्ति वाइज हम लोग जोड़ेंगे तो पंक्ति वाइज जोड़ने पर हम लोग को मिल रहा है, जब तीनों का तेरह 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 है तो नीचे का लस तो तेरह ही हो जाएगा, ऊपर का जुट जाएगा, तो चार जोड़ तीन जोड़ आठ, तो हमारा आंसर यहाँ पे आ गया चार तीन सात आठ पंद्रह बटे तेरह।
इस पंक्ति का पंद्रह बटे तेरह आया, नीचे इधर भी तेरह है तो लस तेरह हो गया और सब जुड़ जाएगा नौ एक दस पाँच पंद्रह, तो ये भी हो गया पंद्रह बटे तेरह। यहाँ भी हो गया नीचे का लस तेरह है और इधर सात दो नौ, नौ छः पंद्रह, इधर भी पंद्रह बटे तेरह आ गया। अब विकर्ण भी देख लेते हैं, तो विकर्ण में भी इधर तेरह आ रहा है और चार पाँच नौ छः पंद्रह, इधर भी पंद्रह आ रहा है। अब इस साइड स्तंभ भी देख लेते हैं, आठ एक नौ छः पंद्रह, ये भी पंद्रह बटे तेरह, ये भी पंद्रह बटे तेरह, ये भी पंद्रह बटे तेरह आ रहा है और इधर का विकर्ण भी पंद्रह बटे तेरह आ रहा है। तो सभी साइड से पंद्रह बटे तेरह आ रहा है। तो इससे हम लोग ये कह सकते हैं कि यह वर्ग एक जादुई वर्ग है। तो अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। निम्नलिखित भिन्न संख्याओं को आरोही क्रम बढ़ते क्रम में लिखिए। अब बढ़ते क्रम में हमको लिख के बताना है, तो बढ़ते क्रम में बनाते कैसे हैं, तो पहले लिखेंगे एक बटे दो, दूसरा है तीन बटे चार, तीसरा है एक बटे पाँच। अब नीचे वाला जितना भी हर है दो चार और पाँच का लस ले लेंगे, तो दो चार पाँच का लस आता है बीस, तो यहाँ लिखेंगे लस बराबर बीस है। तो अब सबको बीस बनाना है जितना भी हर है, तो हर मतलब नीचे वाला को, तो दो गुने दस करेंगे तो बीस होगा, तो ऊपर वाला को भी अगर नीचे दस से गुना किए तो ऊपर भी दस से गुना करेंगे, एक गुने दस तो दस हो जाएगा। उसी प्रकार चार चार से गुना करना है हमको, तो चार गुने पाँच बीस होता है, तो तीन को भी पाँच से गुना करेंगे तीन पचे पंद्रह हो जाएगा। उसी तरह पाँच गुने चार बीस होता है, तो एक गुने चार करेंगे तो वो हो जाएगा चार। तो अब देखिए जब नीचे का सब बराबर होता है तो ऊपर वाला बड़ा होगा तो वही बड़ा होगा। तो अब यहाँ पे जो सबसे छोटा है पहले ऊपर वाला उसको लिखेंगे पहले, यानी कि चार बटे बीस पहले होगा, फिर उससे बड़ा होगा दस बटे बीस, फिर उससे बड़ा होगा पंद्रह बटे बीस। तो ये है बढ़ते क्रम, यानी कि छोटा से बड़ा। तब इसका ओरिजिनल नंबर लिख लेंगे, तो चार बटे बीस क्या था तो एक बटे पाँच था, दस बटे बीस क्या था तो एक बटे दो था, उसके बाद पंद्रह बटे बीस था तीन बटा चार। तो ये हो गया हमारा उत्तर। उसी प्रकार इसमें भी बना लेंगे, तो तीन बटे सात है, दूसरा नंबर है दो बटे पाँच, तीसरा नंबर है तीन बटे पाँच। अब लस ले लेंगे तो लस मेरा आ जा रहा है पाँच और सात का लसा हो जाएगा पैंतीस। तो यहाँ पे सात कितना बार में पैंतीस आएगा, तो सात गुने पाँच करेंगे तो पैंतीस होगा। उसी तरह तब ऊपर वाला को भी पाँच से गुना करेंगे तो तीन पच्चे पंद्रह होगा। अब नीचे पाँच को सात से गुना करेंगे तब पैंतीस होगा, तो ऊपर वाला को भी दो गुने सात करेंगे तो चौदह होगा। नीचे वाला को पाँच गुने सात करेंगे तो पैंतीस होगा, तो ऊपर वाला को तीन गुने सात करेंगे तो इक्कीस होगा। अब जो सबसे छोटा होगा उसको पहले लिखेंगे चौदह बटे पैंतीस, उसके बाद बड़ा कौन होगा पंद्रह बटे पैंतीस, उसके बाद बड़ा कौन होगा तो इक्कीस बटे पैंतीस होगा। तो अब इसका ओरिजिनल नंबर लिख लेंगे, जो असली वाला इसका पहले का नंबर है, तो ये है दो बटे पाँच, फिर पंद्रह बटे पैंतीस है तीन बटे सात, और फिर इक्कीस बटे पैंतीस है तीन बटे पाँच। तो ये हो गया बढ़ते क्रम में छोटा से बड़ा। अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। एक आयताकार श्यामपट्ट की लंबाई सात बटे दो मीटर है, यह पूर्णांक में दिया हुआ था, मैंने इसको बट्टे में लिख दिया टाइप करते समय, और चौड़ाई आठ बटे तीन मीटर है। तो श्यामपट्ट का परिमाप बताइए। तो श्यामपट्ट मतलब होता है ब्लैक बोर्ड जिसमें हम लोग लिखते हैं। तो एक साइड लंबाई बोल दिया सात बटे दो है और चौड़ाई बोल दिया आठ बटे तीन है। तो परिमाप बराबर क्या होता है आयत का, तो लिखेंगे चूंकि लंबाई बराबर सात बटे दो, चौड़ाई बराबर आठ बटे तीन, इसलिए आयत का परिमाप बराबर आयत का परिमाप बराबर तब हम लोग यहाँ लिख लेंगे दो गुने लंबाई जोड़ चौड़ाई सात बटे दो जोड़ आठ बटे तीन। तो दो, अब यहाँ पे लसा ले लेंगे, दो तीन का छः हो जाता है, तो दो तिया छः तो सात तिया इक्कीस, तीन दूना छः तो आठ दूना सोलह। अब यहाँ जोड़ देंगे छः एक सात दो एक तीन गुने दो बटे छः, तो दो से कट जाएगा, दो तिया छः तीन बार में, तो हमारा उत्तर हो गया सैंतीस बटा तीन मीटर। तो आयत का परिमाप निकल गया। अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। तो अगला सवाल है, चित्र में दी हुई आकृति में त्रिभुज ए बी सी तथा आयत बी सी डी ई का परिमाप ज्ञात कीजिए और बताइए किसका परिमाप ज़्यादा है। तो दो चित्र है, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे त्रिभुज का परिमाप, त्रिभुज का परिमाप बराबर क्या हो जाएगा, पाँच बटे दो जोड़ ग्यारह बटे चार जोड़ अठारह बटे पाँच। अब यहाँ सभी को जोड़ेंगे तो चार और पाँच का लसा हो जाएगा बीस, तो दो दहाई बीस, तो पाँच दहाई पचास जोड़ चार पंचे बीस, तो ग्यारह पचे पचपन। उसके बाद पाँच चौका बीस, तो अठारह चौका बहत्तर। अब सभी को जोड़ेंगे, पाँच दो सात और पाँच पाँच दस सात सत्रह, एक सौ सतहत्तर बटे बीस। तो यह हो गया त्रिभुज का परिमाप। अब अगला है आयत का परिमाप। तो आयत का परिमाप बराबर हो जाएगा दो गुने लंबाई जोड़ चौड़ाई, तो दो गुने लंबाई कितना है तो ग्यारह बटे चार जोड़ सात बटे छः है। अब इसको हम लोग निकालेंगे, चार छः का लसा क्या हो जाएगा, तो ये इसका लसा हो जाएगा दो गुने दो और दो गुने तीन, तो दो तीन दूना छः दूनी बारह हो जाएगा लसा। तो बारह है तो चार तिया बारह, तो ग्यारह तिया तैंतीस हो जाएगा, और छः दूनी बारह तो सात दूना चौदह हो जाएगा, तो चार तीन सात और तीन एक चार हो गया बटे बारह, और गुना दो था तो दो से काट देंगे तो दो छः बारह, तो यहाँ पे हो जाएगा सैंतालीस बटा छः मीटर। सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर लिखेंगे। तो अब बोलता है कि बताइए किसका परिमाप ज़्यादा है, तो परिमाप को बराबर करने के लिए हर को बराबर करेंगे, तो आयत का आयत का हम लोग लिख लेंगे सैंतालीस बटे छः, और इधर है त्रिभुज का एक सौ सतहत्तर एक सौ सतहत्तर बटे बीस है, तो छः बीस का लसा हम लोग को लेना है। तो छः का होता है दो गुने तीन, बीस का होता है दो गुने दस, तो दस तिया तीस दूनी साठ, तो साठ ले लेना है। तो हम लोग को यहाँ लिखना है छः गुने दस बराबर साठ। तो उसी प्रकार चार सैंतालीस गुने दस बराबर चार सौ सत्तर, और यहाँ पे बीस का ले लेंगे तो बीस गुने तीन होता है साठ, तो एक सौ सतहत्तर गुने तीन करेंगे तो तीन सत्ते इक्कीस का एक हाथ में रहा दो, तीन सत्ते इक्कीस बाईस तेईस का तीन हाथ में रहा दो, तीन एक का तीन दो पाँच। तो इससे हम लोग को पता चल गया कि जब नीचे वाला बराबर होता है तो जो ऊपर वाला बड़ा होगा वही बड़ा है, यानी कि त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का परिमाप बड़ा है। तो लिखेंगे इसलिए पाँच सौ इकतीस बटे साठ बड़ा है चार सौ सत्तर बटे साठ से, इसलिए त्रिभुज का परिमाप बड़ा है। अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। सत्यम ने एक पाठ को पढ़ने में ग्यारह बटे सोलह घंटे का समय लिया। सलीम ने उसी पाठ को पढ़ने में तीन बटे चार घंटे का समय लिया। किसके किसने ज़्यादा समय लगाया? यह समय कितना ज़्यादा था? तो अब कौन बड़ा है वो हम लोग को पता करना है। तो ग्यारह बटे सोलह है और दूसरा है तीन बटे चार, तो हम लोग को दोनों का हर को बराबर करना है। तो चार को हम लोग चार से गुना कर देंगे तो ये हो जाएगा सोलह, तो तीन को भी चार से गुना करना पड़ेगा तो ये हो जाएगा बारह। तो इससे हम लोग को साफ पता चलता है, इसलिए ग्यारह बटे सोलह छोटा होगा बारह बटे सोलह से, इसलिए ग्यारह बटे सोलह छोटा है तीन बटे चार से। और कितना छोटा है तो एक बटे सोलह छोटा है, क्योंकि बारह बटे सोलह माइनस ग्यारह बटे सोलह करेंगे तो एक बटे सोलह आ जाएगा।
तो ये हमारा आ गया अंतर। इसलिए सत्यम सलीम से एक बटे सोलह घंटे कम है। सलीम से एक बटे सोलह घंटा कम लेता है। अगला सवाल की तरफ चलते हैं। नौ नंबर, खाली स्थानों में सही अंक भरिए। अब बोलता है पाँच बटे सात में कितना जोड़ेंगे तो छः बटे सात होगा। तो जब नीचे वाला बराबर रहता है तो ऊपर वाला बस जोड़ने से ऊपर के बराबर हो जाएगा, तो एक जोड़ेंगे एक बटे सात हो जाएगा यहाँ पर। अब यहाँ बोलता है आठ बटे पंद्रह माइनस दो बटे पंद्रह, तो जब नीचे वाला समान रहता है, नीचे वाला जब समान है तो वो नीचे ऐसे लिखा जाएगा और आठ में दो घटा देंगे तो ये हो जाएगा छः बटे पंद्रह। तो इसको काट कर भी लिख सकते हैं हम लोग, तो तीन से घटा देंगे तो तीन दूना छः और तीन पचे पंद्रह, दो बटे पाँच हो जाएगा। अब अगला सवाल, सात बटे नौ में क्या जोड़ेंगे तो सात बटे नौ आएगा, तो हम लोग को शून्य जोड़ना है, तो यहाँ पे शून्य आंसर हो जाएगा। और तीन बटे पाँच में क्या घटाएंगे कि एक बटे पाँच आ जाएगा, तो दो बटे पाँच घटाएंगे। जब तीन बटे पाँच है तो जब हम लोग दो बटे पाँच घटाएंगे तब ये तीन माइनस दो होगा और यहाँ पाँच होगा तो एक बटे पाँच हो जाएगा। अब अगला सवाल है, एक में एक बटे दो यानी कि एक में आधा घटाएंगे तो कितना बचेगा, तो आधा बचेगा यानी कि एक बटा दो बचेगा। अब चलते हैं, तो यहीं तक सवाल है। तो आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।